गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने वैदिक राजनीतिक व्यवस्था के बारे में चर्चा की। आज के वीडियो में हम वैदिक कालीन आर्थिक जीवन या वैदिक अर्थव्यवस्था के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। पहले हम ऋग्वैदिक काल के लोगों के आर्थिक जीवन के बारे में बात कर लेते हैं। ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था। ऋग्वैदिक सभ्यता जो थी वो ग्राम सभ्यता थी, अतः उनका आर्थिक जीवन मुख्यतः कृषि तथा पशु पशुपालन पर आधारित था। फिर भी उद्योग धंधे तथा व्यापार वाणिज्य भी आजीविका के साधन थे। कृषि कृषि ऋग्वैदिक आर्यों की आजीविका का आ, एक प्रमुख साधन था। ये लोग गेहूँ, जौ, चावल, दाल, तिल आदि की खेती करते थे। खेती का जो काम है वो हल और बैलों से किया जाता था। भूमि को हलों द्वारा जोता जाता था। हल कई बैलों के द्वारा खींचा जाता था। आर्य लोग हल चलाने, बीज बोने, पकी हुई फसल को काटने आदि प्रक्रियाओं से परिचित थे। फसल की कटाई हंसिया से की जाती थी। फसल के पक जाने पर उसे काटकर खलिहान में लाया जाता था। कटा हुआ अनाज अलग अलग गठरों में बांधकर इकट्ठा किया जाता था। खेती की उपज बढ़ाने के लिए खाद का भी प्रयोग किया जाता था। साधारणतया किसान वर्षा के जल पर निर्भर थे कृषि कार्य करने के लिए। इसके अतिरिक्त अतिरिक्त कुओं जिन्हें अवध कहा जाता था, कुओं, नदियों, नहरों आदि से भी खेतों की सिंचाई की जाती थी। इस प्रकार आर्य खेती की सभी प्रक्रियाओं जैसे जुताई, बुआई, सिंचाई, कटाई आदि से भली भांति परिचित थे। खेत जो होते थे वो आ, किसान की व्यक्तिगत संपत्ति माने जाते थे। राजा आ, की नहीं होती थी। खेत जो है किसान की व्यक्तिगत संपत्ति थी। संभवतः प्रजा राजा को उसका अंश आ, कुल उपज का एक बट्टा छः भाग स्वेच्छा से देती थी, जिसका नाम बलि जो कर था उसको बलि अर्थात चढ़ावा कहा जाता था। ऋग्वेद में एक ही अनाज अर्थात यव का उल्लेख मिलता है। चावल व गेहूँ का उल्लेख प्राय नहीं मिलता। ऋग्वेद में कृषि संबंधी प्रक्रिया से संबंधित उल्लेख चतुर्थ मंडल में मिलता है। पशुपालन, कृषि की तुलना में पशुपालन का महत्व अधिक था। ऋग्वैदिक काल में कृषि अभी तक गौण धंधा था और पशुपालन का महत्व अधिक था। कृषि के साथ पशुपालन भी आर्यों का मुख्य व्यवसाय था। पशु आर्यों की संपत्ति थी तथा पशु संपदा की वृद्धि के लिए वे देवताओं से पूजा अर्चना किया करते थे। आर्य लोग गाय, बैल, घोड़े, गधे, कुत्ते, भेड़, बकरी, ऊंट आदि अनेक जानवरों को पालते थे।
आर्यों के आर्थिक जीवन में गाय का महत्व है वो सबसे अधिक था। गाय क्रय विक्रय का माध्यम थी। गोदान सबसे बड़ा दान माना जाता था। गाय बैल की खाल से थैले बनाए जाते थे। आर्यों के भोजन में गाय के दूध और घी का विशेष स्थान था। भेड़ बकरी अपने दूध, मांस तथा ऊन के लिए उपयोगी समझे जाते थे। बैल तथा सांड का उपयोग हल जोतने के कार्य में किया जाता था। घोड़े रथ संचालन के काम में लाए जाते थे। युद्ध में भी उनकी उपयोगिता थी। सामान्य जीवन में घोड़े का उपयोग वाहन खींचने के लिए तथा सवारी के लिए भी किया जाता था। आर्य लोग भ्रमणशील और युद्धरत थे। इस काल की दो प्रमुख विशेषताएँ थी, पशुचारण और युद्ध करना। गाय को युद्ध का कारण समझा जाता था। गाय के लिए युद्ध लड़े जाते थे। आर्यों की आर्थिक स्थिति का मूल आधार पशुधन, गाय मुद्रा की भांति समझी जाती थी। अधिकांश जो लड़ाइयाँ हैं वो गायों के लिए ही होती थी। गाय को अगण्य अर्थात न मारने योग्य माना जाता था। गाय शब्द का उल्लेख ऋग्वेद में एक सौ छिहत्तर बार हुआ है। गाय संपत्ति की इकाई गाय संपत्ति की इकाई होती थी। संपत्ति की इकाई की जो गणना है वो रई रई में की जाती थी। और दक्षिणा की इकाई पस्तु होती थी। गविष्टि शब्द युद्ध के लिए प्रयुक्त हुआ है। गविष्टि अर्थात गायों की खोज या अन्वेषणा। पणी नामक व्यापारी गाय के चोर माने जाते थे। मवेशी चोर होते थे पणी। घोड़ा दूसरा महत्वपूर्ण पशु था। बाघ और हाथी का उल्लेख ऋग्वेद में नहीं मिलता। कृषि गौण धंधा था। केवल चौबीस श्लोकों में ही कृषि का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में दस हजार चार सौ बासठ श्लोक है। कृषि के संबंध में ऋग्वेद में आ, कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे उर्वरा अर्थात जुते हुए खेत, लांगल अर्थात हल, वृक अर्थात बेल, कृष या सकृत अर्थात गोबर की खाद, सीता अर्थात हल की बनी नालियाँ, अवत अर्थात कूप या कुएँ, उर्दर अर्थात अनाज नापने वाला पात्र, गव्य या गव्यति अर्थात चारागाह, खिल्य अर्थात उसर भूमि। ऋग्वैदिक कालीन उद्योग धंधे। ऋग्वैदिक काल में उद्योग धंधे उन्नत अवस्था में थे। आर्य लोग सूत कातना व कपड़ा बुनना जानते थे। सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र तैयार किए जाते थे। वस्त्रों के ऊपर कढ़ाई का काम भी किया जाता था। कताई, बुनाई एवं कढ़ाई का जो कार्य है वो अधिकांशतः स्त्रियों द्वारा किया जाता था। बढ़ई का व्यवसाय भी इस काल में उन्नत था। वह रथ है, हल, बैलगाड़ियों, चारपाई, नाव आदि बनाता था। लुहार विभिन्न प्रकार के अस्त्र शस्त्र तथा लोहे, पीतल, तांबा आदि के बर्तन बनाता था। आर्य लोग धातु को आग में पिघलाने और उसे पीट कर यथा आवश्यक रूप से रूप या आकार देने में सक्षम थे। स्वर्णकार सोने के विभिन्न प्रकार के आभूषण बनाते थे तथा कुंभकार चाक पर मिट्टी के सुंदर बर्तन बनाते थे। इस समय चिकित्सक भी थे जो जड़ी बूटियों से दवाइयाँ तैयार करके बीमार व्यक्तियों का इलाज करते थे। चिकित्सक या वैद्य को भिषज कहा जाता था। तक्षण बढ़ई को कहा जाता था। कर्मार धातु संबंधी व्यवसायी होता था। हिरण्य अर्थात सोना, अयस अर्थात तांबा या कुछ विद्वानों के अनुसार कांसा, वाय अर्थात जुलाहा और तसर अर्थात करघा। सिंधु नदी को हिरण्य हिरण्य कहा गया है सोना मिलने के कारण। लोहे और चांदी का उल्लेख प्राय ऋग्वेद में नहीं मिलता। चर्मकार का जो धंधा है व्यापक रूप से प्रचलित था। व्यापार एवं वाणिज्य की बात करें तो ऋग्वैदिक काल में व्यापार वाणिज्य भी उन्नत अवस्था में था। व्यापार स्थल एवं जल दोनों प्रकार के मार्गों से किया जाता था। स्थल मार्ग से यातायात के लिए गाड़ियाँ एवं रथों का प्रयोग होता था, जिन्हें खींचने के लिए बैलों एवं घोड़ों का प्रयोग किया जाता था और जल यातायात के लिए नावों का प्रयोग किया जाता था। विद्वानों के अनुसार आर्य सामुद्रिक यात्राएँ करते थे और उनका व्यापारिक संबंध दूर के देशों से था। इतिहासकार वी एम आमटे के आपटे के अनुसार ऋग्वैदिक आर्य समुद्र द्वारा व्यापार करते थे। पणि नामक व्यापारी व्यापार के लिए दूर दूर के प्रदेशों में जाया करते थे। अधिकतर जो व्यापार है वो वस्तु विनिमय के द्वारा होता था। गाय वस्तु विनिमय का मुख्य साधन था। ऋग्वेद में इंद्र की एक मूर्ति का मूल्य दस गाय बताया गया है। ऋग्वेद में निष्क का भी उल्लेख मिलता है। कुछ विद्वानों के अनुसार निष्क एक प्रकार की मुद्रा के रूप में प्रयोग किया जाता था। डॉक्टर भंडारकर के अनुसार निष्क स्वर्ण मुद्रा थी और इस पर कुछ चित्र और अंक भी खुदे रहते थे। वस्त जो व्यापार है अधिकांशतः वस्तु विनिमय पर आधारित था। लेन देन में गायों का प्रयोग किया जाता था। जो ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था थी वो ग्रामीण थी। पणी जो होते थे एक प्रकार से व्यापारी एक प्रकार से व्यापारी होते थे। लोग इनसे डरते थे क्योंकि मेवसी चोर होते थे और संपन्न होते थे। वेकनाट शब्द, वेकनाट अर्थात सूदखोर, वे ऋणदाता थे जो बहुत अधिक ब्याज लेते थे।
अब हम उत्तर वैदिक काल के आर्थिक जीवन के बारे में बात कर लेते हैं। उत्तर वैदिक आर्यों की जो आर्थिक जीवन है या अर्थव्यवस्था है वो कैसी थी? तो पहले बात करें कृषि की, तो इस काल में आर्यों का जो मुख्य व्यवसाय है वो कृषि था। जीवन निर्वाह करने का मुख्य साधन कृषि ही था। कृषि हल बैल की सहायता से की जाती थी। ऐसे हलों का उल्लेख भी मिलता है जिनमें छः से लेकर बारह बैलों तक को जोता जाता था। इस युग में गेहूँ, जौ, चावल, उड़द, मूंग, तिल, मसूर आदि की खेती की जाती थी। उपज को बढ़ाने के लिए गोबर गोबर को गोबर की खाद का प्रयोग किया जाता था। सिंचाई के लिए वर्षा के अतिरिक्त कुएँ तथा नहरों से खेतों की सिंचाई की जाती थी। शतपथ ब्राह्मण में कृषि की चारों क्रियाओं, खेत जोतने अर्थात कृषंत, फसल काटने अर्थात वपंत, लुणंत और मणंत अर्थात अन्न अलग करने की, इन कृषंत, वपंत, लुणंत और मणंत चार क्रियाओं का उल्लेख शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। वाजसनेयी व कंटक संहिता में चौबीस बैलों द्वारा खींचे जाने वाले हलों का उल्लेख भी मिलता है। इस काल की जो प्रमुख फसलें हैं, ब्रीही अर्थात धान या चावल, यव अर्थात जौ, माण अर्थात उड़द, मुदग अर्थात मूंग, गोधूम अर्थात गेहूं, सरिसा का अर्थात सरसों, मसूर आदि अनाजों का वर्णन यजुर्वेद में मिलता है। इक्षु अर्थात गन्ना। ऋग्वैदिक लोग जो पैदा करते थे, परंतु इस काल में उनका जो मुख्य धान है, मुख्य जो फसल है वो धान और गेहूं हो गया। तैत्तिरीय उपनिषद में अन्न को ब्रह्म कहा गया है। अथर्ववेद के अनुसार पृथ्वैन्य पहला कृषि इंजीनियर था। हल और कृषि की इसने खोज की थी। पृथ्वैन्य ने नहरों का प्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है और नहरों को कुल्या शब्द से उल्लेखित किया गया है। तैत्तिरीय संहिता में वर्ष में दो बार फसल उगाने का उल्लेख मिलता है। एटा का अत, अतरंज खेड़ा गेहूँ और चावल, गेहूँ, चावल और चावल और जौ के साक्ष्य अतरंज खेड़ा से मिले हैं। मेरठ का जो हस्तिनापुर है वहाँ से चावल, जंगली गन्ना के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। सिंचाई के साधनों की बात करें तो स्वयंजा अर्थात वर्षा के जल से सिंचाई, वर्षा या नदी जल से, और खनितमा अर्थात कुओं, तालाब तथा नहर से सिंचाई।
इस काल में जो कर व्यवस्था है वो स्थायी हो गई थी। आय का एक बटा छः भाग कर के रूप में राजा को दिया जाता था। बलि नामक कर दिया जाता था। करादान केवल वैश्य वर्ण पर ही होता था। पशुपालन की बात करें तो इस युग में गाय, बैल, भैंस, भेड़, बकरी, घोड़े, कुत्ते, खच्चर, ऊँट आदि जानवर पाले जाते थे। पालतू पशुओं में गाय का सबसे अधिक महत्व था। माल ढोने के लिए गधों, घोड़ों, बैलों तथा ऊँटों का प्रयोग किया जाता था। जो बड़े आकार के बैल होते थे उनको महोक्स भी कहा जाता था। बाघ और हाथी पालने का भी उल्लेख इस काल में मिलता है। शिल्प एवं उद्योग धंधों की बात करें तो इस युग के साहित्य में हमें सुनार, लुहार, रथकार, चर्मकार, कुमार, रंगरेज, जुलाहे, रस्सी बनाने वाले, टोकरी बुनने वाले, धोबी, नाई, शिकारी, नर्तक, सूत, मछुए, रसोइये, महावत, खटीक, ज्योतिषी, चिकित्सक, गायक आदि अनेक व्यवसायों का उल्लेख मिलता है। ये लोग सोना, चांदी, लोहा, टिन, तांबा, सीसा आदि धातुओं से परिचित थे और इनसे अनेक प्रकार के औजार, हथियार और आभूषण बनाते थे। स्वर्णकार सोने चांदी के सुंदर आभूषण बनाते थे। इस युग में वस्त्र व्यवसाय भी उन्नत था। सूती और ऊनी कपड़ों का निर्माण किया जाता था। सूत काटने का काम तथा कढ़ाई का काम मुख्यतः स्त्रियां ही करती थी। कुमार का व्यवसाय भी काफी उन्नत था और वह चाक की सहायता से मिट्टी के घड़े, प्याले, तस्तरियाँ, सकोरे आदि बनाता था। चिकित्सक का व्यवसाय भी उन्नत था। चिकित्सक कोढ़, पागलपन से गठिया, नेत्र रोग, फोड़े, फुंसी, ज्वर आदि रोगों का उपचार करते थे। इस युग में व्यवसायों ने अपने अपने संगठन बना लिए थे। ऐतरेय ब्राह्मण में श्रेष्ठ शब्द का उल्लेख है। शायद वह किसी व्यावसायिक संघ का अध्यक्ष होता था। वह व्यापारिक या व्यावसायिक संगठन अपने अपने व्यावसायिक हितों की सुरक्षा तथा व्यावसायिक कार्यों की देखरेख किया करते थे। वाजसनेयी संहिता और तैत्तिरीय ब्राह्मण में व्यवसायों की एक लंबी सूची मिलती है। कटक कर अर्थात कताई बुनाई, रज्जु सर्प रस्सी बनाने वाला, विदलकार टोकरी बनाने वाला, तक्षण अर्थात बढ़ई, कुलार अर्थात कुंभकार, रजयती अर्थात रंगाई का काम करने वाला, चर्मकार जानवरों की खाल या चमड़े की वस्तुएँ बनाने वाला, धातु उद्योग में सोना, तांबा, कांसा, लोहा, लोहे की जो सर्वप्रथम जानकारी है उत्तर वैदिक काल में ही मिलती है। कृष्ण अयस या श्याम अर्थ अर्थात लोहा और लोहित अयस अर्थात तांबा, त्रिपु अर्थात कांसा, हिरण्य अर्थात सोना। व्यवसायों के संघ और श्रेणियां बृहदारण्यक उपनिषद में श्रेष्ठिन, ऐतरेय ब्राह्मण में श्रेष्ठ नामक शब्द मिलते हैं जो कि व्यापारियों की श्रेणियां थी। तैत्तिरीय संहिता में कुशिद अर्थात उधार दिया गया धन या ऋण जो होता था वो कुशिद कहलाता था। तथा शतपथ ब्राह्मण के अनुसार कुशिदन उधार देने वाले को कहा गया है। शतपथ ब्राह्मण में पहली बार महाजनी प्रथा का जिक्र मिलता है। व्यापार वाणिज्य की बात करें तो उत्तर वैदिक काल में व्यापार भी उन्नत व्यवस्था में था, उन्नत अवस्था में था। विदेशी व्यापार एवं आंतरिक व्यापार दोनों ही उन्नत थे। व्यापारी अपने सामान को बेचने के लिए दूर दूर की यात्रा करते थे। व्यापारी लोग समुद्री मार्ग और स्थल मार्ग दोनों ही मार्गों से यात्राएँ करते थे और एक देश का सामान दूसरे देश में क्रय विक्रय करते थे। साधारणतया व्यापार वस्तु विनिमय के द्वारा होता था और जो विनिमय का जो माध्यम था वो गाय थी। इसके अतिरिक्त सिक्कों का भी प्रचलन है वो हो गया था। डॉक्टर भंडारकर के अनुसार उत्तर वैदिक काल में निष्क, सतमान, क्रिसल, पाद नामक सिक्के प्रचलित थे। ब्याज पर ऋण देने की प्रथा थी। व्यापारियों ने अपने संघ बना लिए थे, इससे भी व्यापार की उन्नति को प्रोत्साहन मिला। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार शतपथ ब्राह्मण में पूर्वी एवं पश्चिमी समुद्र की चर्चा की है, की गई है। वाजसनेयी संहिता में सौ डंडों वाले पतवार की चर्चा भी मिलती है। विनिमय के जो साधन थे वो वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी। माप की जो इकाइयाँ थी निष्क, सतमाल, क्रिसल, क्रिसल जो थी वो सबसे प्रसिद्ध माप की इकाई थी। बाट की जो मूलभूत इकाई थी क्रिसल थी। अन्य इकाई थी पाद। परिवहन के लिए इक्का गाड़ी, बैलगाड़ी आदि का प्रयोग किया जाता था। निष्क जो ऋग्वैदिक काल में एक आभूषण था, अब एक मुद्रा माना जाने लगा। व्यापार में लेन देन का माध्यम गाय एवं निष्क को बनाया जाता था। रत्ती का जो थी वो बाट की सबसे छोटी इकाई थी। तो विद्यार्थियों, आज हमने वैदिक कालीन अर्थव्यवस्था के बारे में अध्ययन किया। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।